बच्चा जनम लेता है तो मा के सरीर में बहुत कमी हो जाती है नूट्रिशन की इसलिए डॉक्टर कहता है ने एक बच्चे से दूसरे बच्चे में तीन साल का गयप रखे लेकिन यहाँ बेर साल में दूगों अटा देता है जो इलागाईगी बाप पे चल गया है एक और भी बच्चा जनम लेता है तो मा के सरीर में बहुत कमी हो जाती है नूट्रिशन की उसकी भरपाई करने में उसको तीन साल लग जाता है भरपाई करते करते तीन साल लग जाते है इसलिए डॉक्टर कहता है ने एक बच्चे से दूसरे बच्चे में तीन साल का गयप रखे ताक कि निया बच्चा है तो उसमें प्रॉपर न्यूट्रिशन जा सके लेकिन यहां बेर साल में दूगों अटा देता है अब बताओ बच्चे में कहां से न्यूट्रिशन जाएगा बच्चा भोदा हो जाएगा अलाइन से अगर पाशाद को गया साव तो जो आखरी में होगा उ जो जो और दूसरे बच्चे में गईप रहेगा तीन साल का तो एक बच्चे को प्र और किया जा सकता है नहींतर भी नहीं होना चाहिए जिए देखिये-गा जो भूष जादे जरूरी होता है इस किजिद्यों के लिए आप जन संख्या देखिए गांट देखने को मिलेगा सहर के तुला में जान हब जादे होगा गाउं में बच्चे का 나와 में दो अगर कम हैं ए तो dahaो मैं जяв करकुन येरे साधिक देखバイ तो थोड़ा अगर अमीर बन जा तो educated society में रहा है उस category में तो उसको धिरे धिरे क्या आ गई है जागरुपता आ गई है तो दो चीजे बड़ा माइने रखती है अगर education वाला है पढ़े लिखे लोग में automatic जन संक्या control होगी पैसा है तो पढ़े लिखे लोगों के बीच में र ग्रामीर चेत्रों में कहा है ग्रामीर चेत्रों में अग्रामीर चेत्र से लोग उठके सहर में आ जाते हैं इसलिए सहर की जन संक्या लगती है लेकिन अगर अगर को दिया जा लोग डाउन लगा दो सब लोग जब लोटने लगे सवार खाली होने लगता है होने लगता है ये कुछ चीजे समाजिक चीजे होती है जैसे एक व्यक्ति चारचर भी आ कर लेता है तो इस समाजिक मुद्दा है तो इसे कोसिस करना चाहिए कानून के माध्यम से कठोर कानून बनाए और समाज में भी इसकी जग रुपता लाना जरूरी हो जाता है